नमस्कार दोस्तों, आप हैं YouTube channel ज्ञान चक्षु पर विज्ञान भिक्षु विक्रांत के साथ। आज मैं आपको बताता हूं इस बार जो 31 जनवरी 2018 को वर्ष का पहला चंद्र ग्रहण लग रहा है उसके विषय में कि चंद्र ग्रहण जो है वो माघ माह की शुक्ल पक्ष की पूर्णिमा को बुधवार पड़ता है, उस दिन उस दिन चंद्र ग्रहण होगा। यह खग्रास चंद्र ग्रहण है। यह पूरे भारत के अलावा उत्तरी अमेरिका, रूस, ओशियाना, पूर्वी यूरोप, आर्कटिक क्षेत्रों में भी दिखाई देगा। भारतीय समयानुसार ग्रहण का स्पर्श स्पर्श यानी आरंभ सत्रह बजकर अठारह मिनट माने के शाम के पाँच बजकर अठारह मिनट, और जो इसका समापन है, मोक्ष है, वो बीस बजकर बयालीस मिनट यानी कि आठ बजकर के बयालीस मिनट पर होगा। मित्रों, इस ग्रहण के सूतक के विषय में आपको बताता हूँ। चंद्र ग्रहण का जो सूतक है वो ग्रहण आरंभ होने के ठीक आठ घंटे पहले लग जाते हैं। इस आधार पर इस ग्रहण का जो सूतक है वो 31 जनवरी सन 2018 ईस्वी बुधवार को सुबह नौ बजकर के पैंतीस मिनट पर आरंभ हो जाएंगे। और अब मैं आपको ये बताता हूँ कि जो ये ग्रहण है इसका राशियों पर क्या प्रभाव पड़ने वाला है। दोस्तों, इस ग्रहण का मेष राशि के लिए दुखदाई है, वृष राशि के लिए लाभकारी होगा, मिथुन राशि के लिए हानिकारक है, कर्क राशि वालों को घात या चोट लगने की या इस तरह की आशंका है, सिंह राशि वालों को आने की संभावना है, कन्या राशि को लाभ मिलेगा, तुला राशि के लिए यह ग्रहण जो है जीवन में सुखदायक होगा, वृश्चिक वालों के लिए अपमानजनक, धनु राशि वालों के लिए कष्टकारक है, मकर राशि के जो लोग हैं उनके लिए स्त्री से संबंधित कष्ट होगा, कुंभ राशि वालों को लाभकारी है और मीन वालों के लिए चिंताजनक है। तो दोस्तों, यह थी चंद्र ग्रहण की विभिन्न राशियों पर जो प्रभाव की स्थिति है वो हमने आपको बताई। चंद्र ग्रहण के समय में क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, इस विषय पर हम अगला वीडियो जारी करेंगे। तब तक आप हमारे साथ जुड़े रहें। आपने YouTube channel हमारा सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन का जो बेल आइकन है उस पर क्लिक कर लीजिए ताकि आपको हमारे सूचनाएं मिलती रहें वीडियोज़ की। आप हमारे साथ जुड़े, इसके लिए आपका हार्दिक धन्यवाद। om।